Hello everybody and very welcome to UGC NET Adda247। जैसे कि आपको पता है ये एक सेशन है जो कि रिवॉल्व करता है अराउंड कि कैसे हुआ आपका PAPER LEAK, क्यों एनटीए कटघरे में है, क्या-क्या वो सारे प्रोसेस थे, क्या वो मामला था जिसकी जो हमें पता चला है, अ, जब हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी minister, minister of education mister Dharmendra Pradhan की, उन्होंने बताया कि किस प्रकार उन मिनिस्ट्री तक ये इन्फॉर्मेशन पहुँची कि जो पेपर है वो लीक हुआ था। इसमें सबसे पहला जो स्टेप है वो आप देख सकते हो, ये सारे जो हैं वो प्रक्रिया, अ, हुई थी जिससे, जिसकी वजह से PAPER LEAK हुआ। डार्क वेब और टेलीग्राम के थ्रू पेपर को लीक करवाया गया, उसके इनपुट्स डायरेक्टली रिसीव हुए एमओई को, और ये, अ, जैसे ही ये इनपुट्स एमओई द्वारा रिसीव किए गए थे वैसे ही तुरंत ये डिसीजन लिया गया कि ये एग्ज़ाम कैंसिल होना चाहिए, बिकॉज इस एग्ज़ाम में कोई भी ऑथेंटिसिटी नहीं है, कोई सच्चाई नहीं है, बिकॉज पेपर ऑलरेडी लीक हो गया था। जानते हैं, एक बार एक क्वेश्चन आता है कि आखिर डार्क वेब है क्या और इसका इस्तेमाल कैसे अपराधियों द्वारा किया जाता है। मैं आपके लिए रीड आउट करना चाहूँगी थोड़ी चीज़ें। सो डार्क वेब और सरफेस वेब दो तरह के वेब होते हैं। जो हम इंटरनेट यूज़ करते हैं वो पूरे इंटरनेट का सिर्फ और सिर्फ 5 से 7% है। मेजर मोर देन 95% आपका जो इंटरनेट यूसेज है वो डार्क वेब के थ्रू होता है। सो, डार्क वेब जो है वो एक ऐसा हिस्सा है इंटरनेट का जहाँ पर ड्रग्स, हथियार, अंडरवर्ल्ड हैकिंग और अवैध गतिविधियाँ होती हैं और इसको ट्रैक करना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। और क्योंकि ये अनट्रैकेबल होता है, क्योंकि ये चीज़ें पता नहीं चल पाती हैं, आपको कुछ भी इंफॉर्मेशन नहीं मिल पाता है, इसलिए dark web is very very dangerous. उसके अलावा अगर हम बात करें तो डार्क वेब का पूरा इस्तेमाल किया गया यहाँ पर गैर कानूनी तरीके से पेपर को लीक करवाने में। इसमें जो भी एंटिटीज़ शामिल थीं, जो भी बॉडीज़ शामिल थीं, जि-, जितने भी लोग शामिल थे, उन सबको कड़ी से कड़ी सज़ा मिलनी चाहिए। और स्टूडेंट्स के फ्यूचर के साथ ये जो मजाक, अ, हुआ है वो आगे से ना हो, इसका अश्योरेंस एनटीए को अब दे देना चाहिए। NTA should release an official statement and it's high time now. इसके अलावा ये जो है वो सीबीआई जांच टीम को गठित किया, किया गया, किया गया होगा और अब जो है वो री एग्ज़ाम करवाया जाएगा। एनटीए पर बहुत बड़ा सवाल है। इसके बाद PAPER LEAK होने के बाद, नीट के बाद अब ugc NET का PAPER LEAK हुआ है और इससे, अ, कम से कम 9 लाख बच्चों का भविष्य अभी के लिए अंधेरे में चला गया, अंधकार में चला गया है। लेकिन हर चीज़ का एक पॉजिटिव एंड हम लेकर के चलेंगे कि ठीक है PAPER LEAK हुआ, एटलीस्ट पता चल गया, एनटीए की एक कमी पता चल गई हमें, और जब री एग्ज़ाम होगा तो हम उसी इंथुजियाज़म के साथ जाएंगे, रीस्टार्ट करेंगे, री एग्ज़ाम देंगे और फिर से अपना नेट और जेआरएफ क्वालिफाई करेंगे। That's, that is the spirit that we have to keep right now, owing to all this situation, क्योंकि ऑलरेडी बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी फैल रही है। अब अपने आप को पॉजिटिव आपको रखना है और ये आप ऐसे ही कर सकते हैं अपने आप को ये समझा करके कि आपको ये एग्ज़ाम दोबारा देना है। So thank you so much everybody. I hope कि आपको ये, अ, पूरा मुद्दा जो है, अ, ये समझ में आ गया होगा कि आखिर कैसे PAPER LEAK हुआ है। और बाकी आगे की अपडेट्स के लिए जुड़े रहें UGC NET Adda247 YouTube channel के साथ। Thank you.